हेलो दोस्तों, डीएफ्स के लिए एक ख़ास मैसेज, ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही ख़ास मैसेज है दोस्तों। डिवाइन फेमिनाइन जो कि अपने हार्डवर्क से अपने आप को जैसे तैसे संभाल के अपनी जर्नी में आगे बढ़ रही हैं। ओके, साथ ही साथ ये दो दो लॉकडाउन, दूसरा लॉकडाउन भी आ गया जहाँ पे कार्मिक सिचुएशंस इतनी ज़्यादा ट्रिगर हो जाती हैं, आप बंद हो जाते हो एक साथ घर में सब लोग, और कार्मिक्स इतने ज़्यादा आपके ऊपर हावी हो जाते हैं या फिर आपका इतनी ज़्यादा कार्मिक सिचुएशन सरफेस हो जाती हैं, ट्रिगर्स मतलब हर तरफ से ट्रिगर्स आना स्टार्ट हो जाते हैं। सो, आ, ये भी जो है कह लीजिए कि प्रकृति की एक बड़ी खूबसूरत सी साजिश होती है कि आपको आपके जितने जल्दी हो सके उतनी जल्दी आपके कर्मा निपटा दिए जाएं, ठीक है। ये तो रही एक बात। Second thing is you should be careful. DFs के लिए है ये ख़ास तौर से मैसेज। डीएफ्स आप लोगों को बहुत ज़्यादा केयरफुल रहने की एनर्जी ज़रूरत है। ये अभी के लिए जो है आपका बहुत ख़ास मैसेज है, because कहीं ना कहीं से आपका एनर्जी लीक हो रही है और कार्मिक्स जो हैं वो आपके एनर्जी को चुरा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जब मैं बोलती हूँ कि कार्मिक, तो वो नेगेटिव वे में नहीं है, और चुरा रहे हैं तो वो भी नेगेटिव वे में नहीं है। कई बार मैंने आपको बोला है कि जो पर्सन आपको ड्रेन कर रहा होता है, इवन उसको भी पता नहीं होता है कि वो आपको ड्रेन कर रहा है, ठीक है। वो आपके, आपका कोई किसी तरह का लॉस कर रहा है या आपसे कुछ लेके जा रहा है, वो पर्पजली इंटेंशनली ऐसा नहीं करते हैं। हाँ, समटाइम्स इंटेंशनली भी करते हैं। When you are doing good then they will try to ruin all the things, okay. वो सब कुछ बर्बाद कर डालना चाहते हैं आपकी लाइफ में, आपकी ग्रोथ में, ठीक है, जो भी कुछ अच्छा हो रहा है तो ये भी होता है। लेकिन ऑलवेज हमको तो फॉरगिवनेस में रहना है, तो we should not blame them, but the thing is that your energy is getting leaked. तो आपकी एनर्जी लीक हो रही है, तो ध्यान रखिए, ओके। और आपके, आपको और आपके एनर्जीज़ को, ठीक है, आपकी एनर्जी जो भी है वो आपकी पावर जो है कह लीजिए या आपकी कैपेसिटी जो है उसको मिसयूज़ कर रहे हैं कार्मिक्स इस टाइम पे अपने जो है अपने सेल्फ उसके लिए, ठीक है, अपने सेल्फ के लिए, मतलब अपने भले के लिए, ठीक है, आपका यूज़ कर रहे हैं। तो आ, मतलब आपको, आप, आप इस टाइम पे सबसे ज़्यादा ड्रेन हो रहे हो, ओके। मे बी इसको अगर मैं हेल्पलेसनेस कह दूं तो वो भी सूटेबल है, वो भी वर्ड सूट करेगा, ठीक है। So you are getting helpless, ठीक है। अब यहाँ पे है कि इसका रीज़न क्या है? देखिए, सबकॉन्शियसली जो है मतलब जो भी एनर्जीज वर्क करती हैं कुछ लोगों के बीच में, हम हैं, हमारी जो जिनसे हमारे कॉर्ड्स अटैच होते हैं, तो वहाँ पे हमारी जो एनर्जी वर्क करती है, ठीक है, तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली आपस में एक दूसरे के बारे में सबको पता होता है एनर्जेटिकली। ओके, सो एनर्जेटिकली उनको भी पता है that you are a divine energy, ठीक है, आप डिवाइन एनर्जी हो, ये उनको कहीं ना कहीं इंटरनली पता होता है, उनको ये एहसास होता है, ठीक है। तो क्या होता है कि कभी भी देख लीजिएगा कि एक नार्सिसिस्ट या एक कार्मिक या मतलब बहुत ज़्यादा जो टॉक्सिक पर्सन होगा वो उसके पल्ले हमेशा आ, सबसे प्योर सोल और इम्पैथ इसी टाइप के लोग क्यों पड़ते हैं, ठीक है, क्यों? क्योंकि वो चूज़ करते हैं आपको, because they वो उनको ये लगता है कि आप उनको आपको मतलब आपको वो चूज़ करते हैं अपने आप को सर्व करने के लिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पे गलती जो है वो आपकी भी होती है, है ना। और क्यों? क्योंकि आप जो है वो आप कुछ भी ठीक कर सकते हैं या आप ठीक कर देंगे या सब ठीक हो जाएगा के नाम पे आप ओवर गिवर बने रहते हैं किसी भी रिलेशनशिप में। ओके, यहाँ मैं केवल हस्बैंड वाइफ रिलेशनशिप की ही बात नहीं कर रही हूँ, किसी भी रिलेशनशिप में if you are over giving then you have to regret it, आपको हमेशा ही पछताना पड़ेगा, ठीक है, जहाँ पे आप ओवर गिविंग करेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी। अब बात आ गई कि इसलिए आपको करना क्या है, ठीक है। तो आपको करना ये है कि don't blame, okay, don't argue, argue भी नहीं करना है आपको, ब्लेम भी नहीं करना है। अब ये रास्ता आपको निकालना है कि आप किस तरह से इस टाइप की टॉक्सिक एनर्जी से अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है, अवॉइड करते हैं एंड प्रोटेक्ट करते हैं अपने आप को, अपनी एनर्जी को प्रोटेक्ट करके रखते हैं, अपना डिस्टेंस मेंटेन करके रखते हैं। ये आपके ऊपर जो है डिपेंड करता है, ठीक है। आपको करना क्या है, आप करिए जो नेसेसरी ड्यूटीज़ हैं, ठीक है, don't over give. किसी को खुश करने का प्रयास मत करिए, जो गाइडेंस दे रही हूँ उसको ध्यान से सुनिए। किसी को बेवजह खुश करने का प्रयास मत करिए क्योंकि नहीं होंगे, ठीक है, आपकी एनर्जी ड्रेन हो जाएगी लेकिन वो खुश नहीं होंगे। और उनके एक्स्ट्रा डिमांड्स अगर कुछ हैं, एक्स्ट्रा ड्यूटी ऑब्वियसली होते ही हैं, बहुत सारा उनको आपसे काम चाहिए होता है। सो आपको उसके लिए you need not to panic okay आपको you don't panic आप नहीं उसके लिए परेशान हो कि एक्स्ट्रा डिमांड्स अगर कुछ, जो आपको करना है, जो आपके नेसेसिटीज़ हैं नेसेसरी ड्यूटीज़ हैं, वो जस्ट आपको करनी है एंड you just be yourself okay you need not to मतलब आपको किसी का अपने ऊपर लाद लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है? उनके एक्सपेक्टेशंस उनके डिमांड्स को अपने ऊपर लाद के आपको कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे बार बार इसीलिए कह रही हूँ क्योंकि ये टाइम ही ऐसा है। आप पूरी तरह से दिन रात उनके साथ फंसे हुए हो, ठीक है? सो बहुत नेसेसरी है कि आप अपने प्रीशियस एनर्जीज़ को सेव करके रखें, प्रोटेक्ट करके रखें, ठीक है? वो ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि they can sense ध्यान से सुनिए, उनको पता है कि आप हील हो रहे हो, उनको पता है कि आप उनके कंट्रोल से निकल रहे हो, उनको पता है कि they can they can't dominate you anymore, ठीक है? अब और ज़्यादा वो आपको डोमिनेट नहीं कर सकते, और ज़्यादा वो आपसे अपने आप को सर्व नहीं करवा सकते। That's why they are doing all this all this type of things, ठीक है? They will try, या तो करेंगे या तो कर रहे हैं, ठीक है? उनको पता है कि आप अपने स्ट्रेंथ गेन कर रहे हो, आप अपनी स्ट्रेंथ को इंटरनली आप स्ट्रांग बन रहे हो, ठीक है? तो यही चीज़ जो होती है वो जो भी वो कर रहे हैं वो आउट ऑफ फियर कर रहे हैं, ठीक है? फियर की वजह से कर रहे हैं, डर की वजह से कर रहे हैं, अफ्रेड हैं वो आपके एनर्जी से। That's why they are trying to hinder your journey. So please don't panic and भगवान पे भरोसा रखिए। जिन जो जो लोग अभी बड़े टॉक्सिक रिलेशन से जा रहे हैं, ठीक है, भगवान पे भरोसा रखिए, उन्हीं का साथ दीजिए, डिवाइन का ही साथ मांगिए, उन्हीं का साथ लीजिए, ठीक है? और अपने जर्नी पे पूरा तरह से बिलीव करिए, ठीक है? ये जस्ट एक फेज़ ऑफ टाइम है, ये निकल जाएगा। एंड आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे बस एक ही काम करना है, जो प्रीशियस एनर्जीज आपने अपने इनर वर्क के ज़रिए कमाई हैं उनको आपको हर तरह से प्रोटेक्ट करना है, ठीक है? उनको सेव करके रखना है क्योंकि वो डिवाइन के बहुत हायर पर्पज़ के लिए हैं, ऐसे छोटे मोटे जो है पर्पसेस के लिए नहीं है कि आप पर्सनल लेवल पे किसी के डिमांड्स और किसी के एक्सपेक्टेशंस को पूरा करने पे ही लगे हुए हो, ठीक है? तो यही था आज का वीडियो, ठीक है दोस्तों। You have to save your energy, take care and bye bye.